हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन में। आज के वीडियो में बात करेंगे यूपी टेट में जो संस्कृत की गिनती पूछी जाती है तो वो गिनती जो है किस प्रकार से याद की जाए ताकि जो है आप एग्जाम में अपना एक नंबर जो है पक्का प्राप्त कर सकें। तो सिर्फ आपको नौ संख्या याद करनी है और आपको जो है पूरी गिनती याद नहीं करनी है, पूरी गिनती जो है आपको अपने आप याद हो जाएगी। तो सिर्फ नौ संख्याएँ हैं, सिर्फ उन्हीं को याद रखना होता है, बाकी की सारी संख्याओं को याद नहीं करना होता है। तो इसको हम लोग देखेंगे। तो फ्रेंड्स चलते हैं, शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ से शुरुआत करते हैं, वन से शुरुआत होगी। तो वन को तो सभी लोग जानते हैं, एक एक को एका बोला जाता है, उस इसे एकम और एका भी कहते हैं। तो ये हो गया वन। और दो को दो और द्वे, तो इस प्रकार से बोला जाता है संस्कृत की गिनती में। आगे है तीन, तो त्रय, त्रीण और त्रिष्टा, तो इस प्रकार से जो है संस्कृत में ये वर्ड यूज किए जाते हैं। नेक्स्ट है चार के लिए चत्वारा, चत्वारि और चतुरस्तः, तो इस प्रकार से जो है वर्ड यूज किए जाते हैं। और नेक्स्ट है पंच, षष्ठ, सप्त, अष्ट अथवा अष्टौ, ये भी इसके लिए यूज होता है। नौ, दस, एकादश, द्वादश, त्रयोदश, चतुर्दश, पंचदश, षोडश, सप्तदश, अष्टादश और आगे है नौ, दस। तो संस्कृत में जो सबसे ज़्यादा गिनती में पूछे जाते हैं वो अभी जो हम आपको नॉर्मली पढ़ाते जा रहे हैं वो बहुत ही कम आते हैं, उनके चांसेस बिल्कुल ही नहीं बनते हैं। तो पूछे जाने वाले जो हैं वो हम आपको बता रहे हैं यहाँ पर। ये यहाँ से आप ये शुरुआत कीजिए। तो ये जो है वर्ड जो है संस्कृत के पूछे जाते हैं। नौ दस, नौ दस जो है नौ, नौ और दस, तो कितना हो गया बराबर उन्नीस। उन्नीस को क्या बोला जाता है? नौ दस, यानी कि नौ से हो गया नौ प्लस दस यानी कि उन्नीस। तो इस प्रकार से जो है आसानी से आप जो है संख्या को याद कर सकते हैं। अब दूसरी बात कही गई एको न विंशति, तो एको न विंशति, विंशति क्या है? बीस, तो बीस और बीस में एको न, एक नहीं है, तो यानी कि आपका क्या हो गया उन्नीस। तो इस प्रकार से आप जो है उन्नीस संख्या को याद कर सकते हैं। नौ दस लिखा हो तब भी आप नौ प्लस दस कर देंगे, और एको न विंशति यानी कि बीस में एक नहीं है, एक हटा दिया, न बीच में आ गया, तो एको न विंशति, तो आपका उन्नीस हो जाएगा इस प्रकार से। तो इस प्रकार से संख्याएं आप याद कर सकते हैं। अब आपको विंशति यानी कि बीस, तो उसके बाद है विंशति, ये हो गया आपका बीस। अब एक विंशति यानी कि विंशति बीस और इसमें एक, एक विंशति, तो बीस में एक जोड़ेंगे तो आपका इक्कीस हो जाएगा। द्विविंशति, तो इस प्रकार से बीस में आप दो जोड़ देंगे तो आपका बाईस हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये वाली संख्याएं आप याद कर सकते हैं। त्रयोविंशति, चतुर्विंशति, पंचविंशति, षड्विंशति, सप्तविंशति, अष्टविंशति और अब आ गया नवविंशति। और नवविंशति यहाँ से ही क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम्स में। तो नौ प्लस विंशति यानी कि बीस बराबर आपके क्या हो गया? उनतीस। तो इस प्रकार से संख्याएं पूछी जाती हैं, यही संख्याएं जो है एग्जाम में ज़्यादा आती हैं। अब आगे एकोना त्रिशत, त्रिशत, एको न त्रिशत यानी कि त्रिशत, त्रिशत हो गया तीस आपका। अब वो कह रहा है कि एको न त्रिशत, त्रिशत तो तीस में एक नहीं है यानी कि आपका क्या है? उनतीस। तो इस प्रकार से आप उनतीस को एको न विंशति और एको न त्रिशत सत, तो इस प्रकार से आप जो है उनतीस को याद कर सकते हैं। तो ये आसान तरीका है, आप अगर ऐसे याद रखेंगे तो आप भूल जाएंगे। आप इनको मिलाना सीख लें कि एक नौ विंशति यानी कि नौ और बीस जब मिलेंगे तो क्या हो जाएगा? उनतीस। और एको न त्रिशत तो एक त्रिशत यानी कि तीस में एक नहीं है तो आपका क्या हो गया? उनतीस। तो अब आगे देखो त्रिशत और एक त्रिशत यानी कि अब फिर आप जो है त्रिशत यानी कि तीस और एक त्रिशत यानी कि तीस में आप फिर प्लस एक कर देंगे। तो इस प्रकार से जो है आप याद कर सकते हैं। अब द्वित्रिशत, तैत्रिशत, चतुर्त्रिशत, पंचत्रिशत, षष्ठत्रिशत, सप्तत्रिशत, अष्टत्रिशत, फिर ये संख्या ये एग्जाम्स में जो पूछी जाने वाली संख्या है उसको हम आपको चिन्हित करते चल रहे हैं, बताते चल रहे हैं। नौ त्रिशत यानी कि नौ और त्रिशत तीस, तो कितना हो गया? उनतालीस। ये आपका हो गया जाके उनतालीस, यानी कि नौ त्रिशत, नौ और त्रिशत, त्रिशत होता है तीस और नौ उसमें जोड़ेंगे तो आपका हो गया उनतालीस। अब आगे कह रहा है एकोन, एको न, एको यानी कि एक नहीं है, एक घटा दिया है किसमें से? चत्वारिशत यानी कि चालीस में से, चत्वारिशत क्या है? चालीस, तो चालीस में से एक घटा दिया है तो कितना बच गया आपका? ये बच गया आपका उनतालीस, ये यहाँ पर जीरो है। तो इस प्रकार से जो है आप उनतालीस संख्या को याद कर सकते हैं। और ज़्यादातर जो है उन्नीस, उनतीस, उनतालीस और इसी प्रकार से जो संख्याएं हैं यही एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। अब आ यहाँ पर चत्वारिशत तो हो गया था, एक चत्वारिशत यानी कि फिर आप चत्वारिशत में जो है आप प्लस करेंगे तो एक चत्वारिशत, फिर आप एक चत्वारिशत में दो, फिर एक प्लस करेंगे तो दो चत्वारिशत, इस प्रकार से जो संख्याएं हैं ये बढ़ती चलेंगी। त्रिचत्वारिशत, चतुर्चत्वारिशत और पंचचत्वारिशत, षष्ठ चत्वारिशत, सप्तचत्वारिशत, अष्टचत्वारिशत और नव चत्वारिशत यानी कि नौ, नौ जोड़ देंगे और चत्वारिशत यानी कि चालीस में नौ जोड़ देंगे। अब फिर आया एकोन, एको न पंचाशत यानी कि पंचाशत पचास आप याद कर सकते हैं आसानी से। आप कॉमन सेंस लगा के भी इन चीज़ों को याद कर सकते हैं। बस यहीं पे मिस्टेक होती है, जो लोग गलती करते हैं तो यहीं पे करते हैं। एको ना यानी कि पंचाशत यानी कि पचास तो है और पचास में जो है एको ना एक नहीं है तो आपका हो गया ये फोर्टी नाइन यानी कि उनचास हो गया। तो इस प्रकार से आपको जो है ये उनचास यहाँ से प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप संख्या को याद कर सकते हैं। अब आगे देखिए एक पंचाशत, द्विपंचाशत, त्रिपंचाशत, चतुर्पंचाशत, पंचपंचाशत, षष्ठपंचाशत, सप्तपंचाशत, अष्टपंचाशत और आ गया नौ पंचाशत, यानी कि नौ और पचास, ये आप क्या हो गया उनसठ, तो नौ पंचाशती। और यहाँ पर एको ना षष्ठी, यानी कि षष्ठी का मतलब साठ और साठ में एक नहीं है तो ये आपका हो गया जाके उनसठ। तो इस प्रकार से जो है आप उनसठ को याद कर सकते हैं। एको ना षष्ठी, उसके बाद जो है आप फिर षष्ठी में एक प्लस जोड़ेंगे तो एक षष्ठी, फिर दो षष्ठी, त्रिषष्ठी, चतुर्षष्टि, पंचषष्टि, षट्षष्टि, सप्तषष्टि, अष्टषष्टि, तो इस प्रकार से याद कर सकते हैं। फिर से जो एक संख्या है जो ज़्यादा पूछी जाती है वो है नौ षष्ठी, यानी कि षष्ठी में नौ जोड़ देंगे, ये नौ और षष्ठी साठ, तो ये प्लस होंगे तो कितने हो जाएंगे आपके सिक्सटी नाइन। और एकोन न सप्तति, सप्तति का मतलब हो गया आपका सत्तर, ये आपके सत्तर हैं और सत्तर में जो है एक नहीं है तो आपका ये सिक्सटी नाइन यहाँ पर जो है उनहत्तर प्राप्त हो जाएंगे। तो इस प्रकार से संख्याएं आप आसानी से निकाल सकते हैं, आप याद कर सकते हैं, आपको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप वहाँ पर एग्जाम में अपने आप ही संख्या को देख के जो है बता सकते हैं इसे क्या बोला जाता है। अब आगे देखते हैं, फिर उसमें सप्तति में एक जोड़ेंगे तो एक सप्तति, दो सप्तति, त्रिसप्तति, चतुर्सप्तति, तो इस प्रकार से जो संख्या है अष्ट सप्तति। और अब देखिए यहाँ पर सेवेंटी नाइन यानी कि उन्यासी, तो उन्यासी को क्या नौ सप्तति यानी कि नौ प्लस सप्तति सत्तर, तो क्या हो गया उन्यासी हो जाएंगे। और अब देखते हैं ये वाला, ये ज़्यादा पूछा जाता है, एको न सीता असीता यानी कि अस्सी, ये हो गया अस्सी। अस्सी में एको ना, एक नहीं है तो अस्सी में एक नहीं है तो आपका कितना हो जाएगा उन्यासी, ये आपको प्राप्त हो जाएगा। उसके बाद फिर आप आसीता में एक जोड़ेंगे, दो जोड़ेंगे, तो इस प्रकार से तीन जोड़ेंगे, चतुर्सीता, पंचासीता, षडसीता, सप्तासीता, अष्टासीता, नौसीता, यानी कि नौ प्लस आसीता यानी कि अस्सी, तो ये आपका नवासी हो गया। और एको न नवति, नवति आपका है नब्बे, नब्बे को नवति बोलते हैं, और नब्बे में एको न नवति, एक नहीं है तो आपका क्या हो गया उन नवासी हो गया है। तो इस प्रकार से जो है आप संख्या याद रखें। जहाँ पर एक को ना, एक नहीं है यानी कि जो नवति है उस, उसमें से एक कर दिया, एक को ना आसीता तो एक वहाँ कम कर देंगे। तो इस प्रकार से संख्याएं जो है आप जिस प्रकार से ना अगर बीच में आ रहा है कि एक को ना, तो वहाँ पर एक संख्या कम कर देंगे, वही आपकी जो है संख्या प्राप्त हो जाएगी। अब नवति नब्बे हो गया, एक नवति, दो नवति, त्रिनवति, इस प्रकार से आप संख्या याद रखेंगे।
और अब लास्ट में है नौ नवति, यानी कि नौ प्लस नवति, नब्बे, नवति को क्या बोलते हैं? नब्बे। तो इस प्रकार से आपको संख्या प्राप्त हुई निन्यानवे। और अब है एको न शतम, शतम यानी कि सौ, शतम यानी कि सौ, ये शतम सौ, और शतम में एको न शतम यानी कि सौ में एक नहीं है, तो आपका क्या हो गया? ये बराबर में आपको निन्यानवे संख्या जो है प्राप्त हो गई। तो इस प्रकार से फ्रेंड आपको सारी संख्याएं नहीं रटनी है, सिर्फ आपको जो है दशति, विंशति, त्रिशत और इस प्रकार से जो संख्याएं हैं यानी कि तीस, चालीस, पचास और बीस, तीस, चालीस, पचास और साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, तो इनको संस्कृत में क्या कहते हैं आप ये याद रख लें। और उनमें से हमेशा एक कम वाली संख्या जो है ज़्यादा पूछी जाती है। तो जब आप एक घटाएंगे, जैसे कि आपको निन्यानवे बताना है तो निन्यानवे के लिए आपको शतम याद होना चाहिए, सौ को शतम बोलते हैं। तो जब सौ को शतम बोलते हैं तो एक संख्या कम की जाएगी तो होगा एको ना शतम। और अब नब्बे को बोलते हैं नवति, तो नब्बे में जब नौ जोड़ेंगे तो नौ शत नौ नवति हो जाएगा, नौ नवति। तो इस प्रकार से जो संख्याएं हैं ये याद की जाती हैं। सारी संख्याओं को नहीं रटना होता है, नहीं तो आप सौ संख्याओं को रटते रटते बस यही करते रहेंगे। आप बस ये जो दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, इनको याद कर लें क्या बोला जाता है। और जब उनको एक संख्या कम पूछी जाएगी तो वहाँ एको ना शब्द जुड़ा होगा, एको ना, तो वहीं पे जो है आप तुरंत एक संख्या को कम कर देंगे, वही आपका जो है आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स संस्कृत में संख्या जो है गिनती इसी प्रकार से याद की जाती है और ये सबसे बेस्ट तरीका है। यहाँ से बिल्कुल आप बिल्कुल बस आपको दस मिनट नहीं लगेंगे, आपको सारी संख्याएँ याद हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स ये था महत्वपूर्ण वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे द्वारा जब भी कोई नया वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।